यहाँ पर जो 29 तारीख को बहुत ही धूमधाम से मेला का आयोजन किया गया है, उसके लिए यहाँ पर क्या व्यवस्था किया गया है?
और ड्रोन कैमरा भी है, इसमें हम लोग का ड्रोन कैमरा में सबों का निगरानी रहेगा। पहला तो आते हैं नितेश कच्छप, पवन रॉय और कयूम आवाज, कवि किशन, आरती, फुलमनी देवी और भी हैं कलाकार हमारे। और अनाउंसमेंट में राज मौर्य हैं।
अच्छा, राजमौर्य भी आ रहे हैं। इस वक्त हम खूंटी जिला अंतर्गत sonmer mandir के प्रांगण में अभी आए हुए हैं। मैं आप सबों को उनतीस तारीख को यहाँ पर हर साल की भांति मेला लग रहा है, जो दशहरा के पाँच दिन बाद मेला लगता है। और यहाँ पे जो है काफ़ी दूर दूर से लोग यहाँ पर इस मेले में शामिल होने के लिए आते हैं। sonmer mandir एक प्राचीन मंदिर है जो पहानों के द्वारा पूजा करवाया जाता है और हर समय यहाँ पर जो है काफ़ी लोग दूर दूर से अपनी मन्नत मांगने के लिए आते हैं और उनका मन्नत भी पूरा होता है।
सबसे पहले तो मैं सबों को जोहार करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। मेरा नाम दिनेश मुंडा हुआ, मैं sonmer समिति के सदस्य हूँ। आप लोगों आप लोग आए तो बहुत मुझे खुशी हुआ कि आप लोग कुछ जानकारी इस sonmer mandir के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं।
रोशन हेरेंज, मैं इस sonmer समिति से समिति के सदस्य हूँ।
अच्छा, यहाँ पर जो 29 तारीख को बहुत ही धूमधाम से मेला का आयोजन किया गया है, उसके लिए यहाँ पर क्या व्यवस्था किया गया है?
जितने भी sonmer के कमेटी हैं, sonmer समिति के चलाने वाले हमारे अध्यक्ष हैं, काफ़ी सुंदर ढंग से चलाएं और हम लोग भी सहयोग रहेंगे उसके साथ, हम लोग भी अच्छी तरह से उसका सहयोग करेंगे।
आगे इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है कि इस तरह से आयोजन किया जा रहा है। अभी वहाँ पर देख सकते हैं कि स्टेज जो है वो बनने स्टार्ट हो गया है, चूँकि आज छब्बीस तारीख हो गया है और इसके उनतीस तारीख को लेकर पूरा यहाँ पर तैयारी किया जा रहा है। अच्छा दादा, ये हमें बताइएगा कि उनतीस तारीख को जो ऑर्केस्ट्रा, नागपुरी ऑर्केस्ट्रा का आयोजन किया गया है, उसमें से कौन-कौन सुपरस्टार नागपुरी सिंगर यहाँ पर आ रहे हैं?
देखिए, हमारे यहाँ सुपरस्टार बहुत अच्छे अच्छे आ रहे हैं। हमारे पहला तो आते हैं नितेश कच्छप, पवन रॉय और कयूम आवाज, कवि किशन, आरती, फुलमनी देवी और भी हैं कलाकार हमारे। और अनाउंसमेंट में राज मौर्य हैं।
अच्छा, राजमौर्य भी आ रहे हैं।
हाँ, राज मौर्य भी आ रहे हैं। काफ़ी हमारे हम लोगों को सभी को मनोरंजन कराते हैं।
जो है किसी तरह का घटना घटित ना हो तो इसके लिए जो पुलिस प्रशासन का क्या व्यवस्था किया जा रहा है?
देखिए, पुलिस प्रशासन का सबका व्यवस्था किया गया है। लोग अच्छा ढंग से प्रोग्राम को कार्यक्रम को अच्छा से कीजिए, हम लोग की तरफ से पूरा सहयोग रहेगा, इस तरह से हम लोग को बोला गया।
यानी कि जो मेला दिन किसी तरह का घटना घटित ना हो, इसके लिए जो है प्रशासन भी यहाँ पर मौजूद रहेंगे।
हाँ हाँ, प्रशासन भी मौजूद है, प्लस हम लोग का जो कमेटी के वॉलंटियर हैं वो भी साथ में रहेंगे और उन लोग भी उस तरह का घटना ना घटे बोल के हम लोग का कमेटी जो है बहुत टाइट किया गया है। जी हाँ, वो ड्रोन कैमरा हम लोग इस बार भी मंगाए हैं, बीते बार भी था, हर साल की भांति इस बार भी हो रहा है। और ड्रोन कैमरा भी है, इसमें हम लोग का ड्रोन कैमरा में सबों का निगरानी रहेगा कि किसी तरह का किसी प्रकार का चोरी चमार ना हो, किसी का पॉकेट मार ना हो, काहे कि बहुत दूर दराज से सभी कोई मेला देखने के लिए आते हैं तो खुशी से आते हैं, ये ना कि दुखी से आते हैं।
अच्छा, जैसे पिछले बार जो भीड़ था मेला के दिन में, इस बार आप लोगों को क्या लग रहा है कि भीड़ किस तरह से भीड़ यहाँ पर होगा?
देखिए, भीड़ तो काफ़ी इस बार बीते बार से भी आने वाला दिन से भी और भी भीड़ होगा, काहे कि इस बार संडे का दिन भी पड़ रहा है।
हम्म।
और हम चाहेंगे कि जितने भी भक्त हैं, हमारे मेला दर्शक हैं और जितने भी हमारे यहाँ मेहमान आएंगे, काफ़ी अच्छा से आएँ और मेला को एंजॉय करके जाएं और धूमधाम से मनाएं।
आप लोगों को जानकारी होगा कि यहाँ जो पूजा करने के लिए भक्त आते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं?
देखिए, यहाँ तो बहुत ज़्यादा दूर दूर से आते हैं। देखिए, उतना तो बता नहीं सकते हैं कहाँ कहाँ से आते हैं, लेकिन इतना बता सकते हैं कि हमारे रामगढ़, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बंगाल इतना तक तक आते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद है उसके लिए।
अच्छा, और ये ये भी सुनने को मिलता है कि यहाँ पर जो सोनमेर देवी माता है, यहाँ पर आने से जो है हर मनोकामना पूरा होता है। इस पे आप लोगों का क्या विचार है?
देखिए, सबों का तो इसमें मनोकामना पूरा हो रहा है और होते आ रहा है।
क्या है कि अभी भी देख रहे हैं, अभी करीबन दोपहर का समय हुआ, लगभग बारह बज रहा है और यहाँ पर जो है भक्त का भीड़ जो है उमड़ पड़ा है।
हाँ जी, वो देखिए, जिसका जिसका काम पूरा हो गया है, जो जो गच्छित किए थे, वो मनोकामना जो मांगे थे, वो मनोकामना पूरा हुआ है, पूर्ण हो गया।
अंत में जो ये वीडियो को देख रहे हैं, जो मेला आना चाहते हैं, उनको आप लोगों के तरफ से यानी कि समिति का तरफ से क्या कुछ संदेश या फिर आग्रह करिएगा?
देखिए, हमारे यहाँ सोनमेर समिति से लगाए लगा रहे हैं और जितने भी मेहमान रहे और जितना जितने भी मेहमान आ रहे हैं मेला देखने के लिए, काफ़ी धूमधाम से आए, काफ़ी संख्याओं में आए और हमारे यहाँ देवी माँ के मंदिर में काफ़ी अच्छा ढंग से पूजा वूजा करके और अपना मनोकामना भी पूर्ण करके अपना विचार से जो भी है, अपना जो भी मांगना है, पूजा करना है, चाहे मेला एंजॉय करना है, सबका यहाँ व्यवस्था है। उसके लिए हम आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे कि आप लोग आइए, हम लोग मेहमान आप लोग को बुला रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद है।
मेला के दिन में क्या कुछ यहाँ पर व्यवस्था की जा रही की जाएगी वो भी मैं दिखाऊंगा। तो चलिए आज का ये खबर आप सबों को कैसा लगा, आशा करता है कि पूरा जानकारी मिल गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। चलिए अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जोहार झारखंड, जय झारखंड।